गर्मियों ने दस्तक देनी शुरू करती है। भारत में अकसर खाने के बाद मीठे में गुलकन खाया जाता है। कुछ लोग इसे पान के साथ खाते हैं तो कुछ इसे वैसे ही खाना पसंद करते हैं। युनानियों ने गुलकन का प्रयोग उपचार की रूप में शुरू किया था। गुलकन स्वादिश होने के साथ साथ सेहत के लिए भी काफी फायदे मंद होता है जैसा कि हम जानते हैं कि गुलाब की पंक्रियों में 80-90 प्रतिशत तक जल की मात्रा होती है इसलिए गुलाब की पंक्रियों से बना ये गुलकन कूलिंग टॉनिक भी कहलाता है हेल्थ इंडिया के इस रिपोर्ट में हम आपको गुलकन के ऐसे फायदे बताएंगे जिससे आप अब तक अन्जान थे क्या है गुलकन के फायदे? पेट की समस्याओं से गुलकन दिलाता है निजाद एसेडिटी या पेट की गर्मी को दूर करने के लिए गुलकन असरदार साबित हो सकता है इतना ही नहीं ये आतों के अलसर सूजन को सही रखकर लीवर को मजबूत करने में मदद करता है गुलकन को अच्छा डाइजर्स से भी माना जाता है इससे भूक वा पाचन कुरिया भी ठीक रहती है त्वचा के लिए फायदे मन होता है गुलकन ये पिंपल्स को दूर कर त्वचा पर पड़े हुए दाग धबो को भी दूर करने में मदद करता है गुलकन आपके खून को साफ रखता है जिसकी वज़े से आपके स्किन ग्लोइंग और स्मूध रहती है आखों के लिए गुलकन होता है बहतर अकसर गर्मियों में हमारी आखों में जलन पैदा हो जाती है एक शोद के अनुसार गुलकन की ठंडाई आपको फायदा पहुचा सकती है और आखों में होने वाली सूजन और जलन के समस्यों को दूर करती है दाटों की समस्यों से मिलेगी गुलकन से रहत गुलकन में पाये जाने वाले अन्टी ऑक्सिजेंस और मैनो सेचुरेटेट फैटी ऐसे दाटों से समस्यों में भी रहत प्रतान करता है इससे मसोडों की सूजन से रहत मिलती है साथ ही दाटों का दर्द भी दूर होता है मानसिक तनाओं में रहत देता है गुलकन गुलकन स्ट्रस को कम करने में भी फायदा मन होता है इसमें मौझूद अन्टी ऑक्सिजेंस और विटामिन्स तांतरीक तंथ को शान्थ करने में मदद करता है और तनाओं को दूर करता है इतना ही नहीं गुलकन का थंडा प्रभाव ठकान दूर करने में भी मददकार साबित हो सकता है ऐसे में लोगों को अपनी डाइट में गुलकन को जरूर शामिल करना चाहिए कैसे करें गुलकन का सेवद गुलकन को आप शहद के साथ मिला कर खा सकते हैं गुलकन को दूद में उबाल कर पीने से भी कई स्वास्त लाब मिलता है यही नहीं गुलकन की मिठाई भी फायदे मन होती है दोस्तो हेल्थ इंडिया के इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही स्वास्त से जुड़ी जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहें इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे फेजबुक पेज़ को फॉलो करना ना भूले